ध्यान से सुनना, ये महत्तम आपके जीवन को सुख परजान करता है। दीपावली के दिन घर के दरवाजे पर केवल द्वार पूजन होती है, शुबलाब नहीं लिखाया जाता है। आज लाब पाचन का दिन ऐसा होता है कि कंकू से, सिंदूर से, हल्दी से, जो आपके घर में हो, उससे तरवाजे पर या मंदिर के अंदर जहां तुमने लच्मी पूजन करी होती है, एक तरफ शुब, दूसरी तरफ लाब लिखाया जाता है, जिससे हमारे घर में संपता आज के दिन लिखाया, लाब पाचन का, क्यों कहा गया, क्योंकि इसी दिन गुणवती ने अपने भाग के को लाभनवित भी हिया था, इसलिए ये लाब पाचन है, आप से भी निवेदाने है, आज लाब पाचन का दिन निकलने मत देना, अपने घर के दरवाजे पर, खु पूजन घर के अंदर करा हो, पूजन वाली जगा पर, कोई दिवाल हो, भगवान की अलमारी हो, भगवान की चोकट हो, जहां हो, छोटा सा शुब और लाब जित्ता वड़ा आप लिख सकते हो, कोई तीली से, काडी से, उंगली से, आगर वा नहीं लिख सकते हैं, तो अप लोगों को तो मालूम होगा, पहले के समय में, दिवाली पर ये जो गल्ला वेपारी है न महाराज, इन लोगों की चुटी हो जाते हैं, पड़वल जी, ये गल्ला वेपारी जो होते हैं, सारा वेपार की चुटी हो जाते हैं, तो गल्ला वेपारी जो होते हैं, कपड़ा व वकील ये जो जितने अपने जीवन भीमानी गम करने वाले होते हैं या लाइसी वाले होते हैं या गाड़ी वाहन वाले होते हैं या अन्य जितने भी होते हैं इनको आज के दिन अपने काउंटर पर अपनी पेन पर लीड पर जो काम करते हैं वहाँ पर शुबलाब लिखना ज जीवन पर्यान सुक समर्द्धी में कमी जादा कुछ नहीं बने तो शंकर के मंदिर में जाकर घीके दिये जला पांच दिये लगा और जादा कमी पढ़ रही हो धन की संपदा की सत्ता की कोई प्रॉपर्टी कोई तुकान कोई धंदा पाणी नहीं चल रहा बहुत कश्ट में हो तो नहीं हो तो महारा एक स्वाट चाबल के दानों को केसर में भिंगो कर घ्र केचर के पाई में केशरिया करकर अस्वाइब कर को मद्य राक्री में सूरी अस्त के बाद रात के बारा बजे से पहले कभी भी शंकर कुछ चड़ा दू समर्पित कर दो और वही अप्षच के राने उठा कर वापीस रख लेना पर ममोरत में सुबाद चार वजे फिर वावा पे सोब देना ना धन बढ़ता चले जाए जाए और इसंकर डाने नहीं से जाएंगे नीचा यह से गुछ नहीं कितना सुंदर लिखा है दो टे रुद्राख्य की माला चोटा जो रुद्राख्य होता हैं उसकी माला कैंसर की जो मरीज होता है उसकी माला अगर पाणि में डाल दी जाए और उस पानी को वो मन कहीं डाल दो इसी का पानी थोड़ा थोड़ा कैंसर के मरीज को सुबहा दो पार शाम श्रीशिवाय नमस्थुभ्यम का जाप करकर पंचापचर ओम नमस्षिवाय का जाप करकर चंकर शिव का नाम लेकर महांकाल बाबा का नाम लेकर विश्वेश्वर विश्वनात का नाम लेकर कैजारिश्वर का नाम लेकर बारा जोतिलिंग का इसमर्ण करकर अगर वो आच्मन करना प्रारम कर दे तो कैंसर रोग में भी आराम मिलना प्रारम हो जाता केवल आच्मन ही नहीं करना है अगर इस्तरी है तो अपने उल्टे हाथ पर भी उस मनके की माला को लबेट सकती है पुरुष है अपने राइट हैंड में उस माला को अगर कैंसर से पीडित बेखती है रोग से बहुत बेखती है और वो तीनों तरह के जल का अलग अलग भावे मारत पहला जल साधा घर से पानी लेकर गए जल लेकर गए शंकर को चड़ाया वो हमने घर का अपना एड्रेस बता दिया भगवान शिव को जल चड़ा कर अपने आनंद के लिए शंकर से कुछ प्राप्त कर दो दूसरा जल जल के कलस में थोड़ा सा इत्र डाल कर शंकर को समर्पित करते हैं तो महराज घर में अगर कोई व्यक्ति बहुत रोगी लाब भविश्य पुरान में अगणी पुरान में नारब पुरान में जितनी चीजे लिखी गई है एक एक प्रेक्टिकल कर दिखो तो शिव महा पुरान इसकंद्र पुरान का यह भाव जात करिए कि एक लोटे पानी में इत्र मिलाकर जल में इत्र मिलाकर बहुत रोगी लव्यक्ति बहुत बिमार व्यक्ति है एक लोटा पानी उसका हाथ का इस पर शकरा कर संकर को चड़ाना प्रारम कर दीजिए महराज केवल पाँच या साथ दिन चड़ाओ और वो साथ दिन के बाद में उस बिमार व्यक्ति का क्रम देखिए कि उसमें कितना आराम लगा है और शदी दवाई काम करना प्रारम करीव कि ना हो केवल इत्र समर्पि इत्र का जल तो पहला जल सागा दूसरा जल है इत्र का औ बाद में एक बिल पत्र अंदर डाल कर उस जल के पात्र को ले जाकर शिव को समर्पित करना अपनी मन की कामना बगवान शंकर से कहा देदा केवल पत्र के माध में बोलना नहीं हम को कुछ हमें कुछ कहना नहीं है थीं तरह का जल पादिया ऐक साधा जल बगवान को कहा पड़ी हुई है और वो बेलपत्र पड़ा हुआ जल आप जिस भाव से चड़ा रहे हो जिस कामना से चड़ा रहे हो शंकर वो कामना आपकी पूर्ण कर देंगे तो उसमें पाएंगे है किलिक MOR के अंदर लिखा ये आप संकर को अगरल भी नहीं चड़ाया आप संकर को भश्तर भी नहीं चड़ाया तो केवल शंकर के मंदर में दो चड़ ऑ उस हिवलिंग के समुक में बेच जाओ कुछ मत बोलो केबल मोन होकर उसको निहार लो जो हनमान जी महाराज को तीन तरह की माला समर्पित होती है एक आकड़े के पत्ते के दूसरी बेलपत्र के पत्ते के तीसरी पीपल के पत्ते के ये तीन तरह की माला जो हनमान जी महाराज को समर्पित होती है जिस समय पर अगर व्यक्ति के जीवन में बहुत भारी रोग हो गया है बहुत ज़्यादा कश्ट हो गया है कैंसर जैसी बिमारी भी अगर उसको घेल ली है और गिड़नी लीवर साथ वेकार हो गया तो निवेदन है पीपल के पत्ते की माला बनवाव 108 पत्ते की और हन्मान चालीसा का हर पत्ते पर इस्मन करिए मारत आप हन्मान चालीसा पढ़ते जाओ माला में काट लगाते जाईए और वो माला जो व्यक्ति कैंसर से पीडित है हाथ का इस पर चकराईए और शंकर को चड़ाईए कि आप दवाई लगना प्रारम होगी कैंसर जेसा रोग भी धीरे-धीरे समाप्ती पर आए कोई बच्चा एक्जाम में बेठ रहा है कोई बहुत बड़े एक्जाम में बिठा पास होई नहीं रहा बहुत हार गया बेलपत्री की माला चड़ा अब बेलपत्र की माला चड़ाओ 108 बेलपत्र आप श्री शिवाय नमस्तु भ्यम मंत्र का जाप करकर दाट लगाकर भगवान श्री हनमान जी महराज के सामने पहुचकर माला को सीधी रखकर जो व्यक्ति एक्जाम में बेठ रहा है पूर्व मुखी में जिन हनमान जी का मुख हो वो माला इसे समर्पित करकर तीन प्रदोश पर प्रदोश काल में अगर एक आधी चमज भी गोमाता का दूद मिल जाए एक छोटी सी कटोरी में सीधे हाथ में दूद और उल्टे हाथ में दूद जल का पात्र या उसी पात्र के ऊपर दूद का पात्र रखकर हाथ में लेकर जो शंकर के शिवाले में देहली पर खड़ा होकर शंकर से अपनी कामना करकर शंकर के मंदिर में जाकर दूद अशुक सुन्धरी वाली जगा पर चड़ा कर जल संकर के शिलिग्क पर जो समरपिद कर देता है देवादी देव महादेव उसकी कामना पूर्ण कर देते हैं पूर्ण कर देते